सो गाइस आज का वीडियो आहूजा का एक बहुत ही powerfull Amplifier के बारे में आप सबको बताने वाला हूं, जो कि इसका मॉडल नंबर आहूजा का एस पी ए पच्चीस हजार, जो कि बहुत ही पावरफुल और ये बहुत ही हैवी Amplifier है। और इस Amplifier के बारे में आप सबको बताने वाला हूं, जो कि इस Amplifier में आप लोग टोटल बेस एंड टॉप कितना वोल्टेज के चला सकते हैं, कितना अधिकतर load डाल सकते हैं। जैसे आप लोग जानते होंगे ये Amplifier एक पच्चीस वोल्टेज का Amplifier होता है, जो कि Heavy powerfull Amplifier होता है। तो इस Amplifier में आप लोग अधिकतम कितना load डाल सकते हैं, कितना वोल्टेज का टॉप चला सकते हैं, स्पीकर कितना वोल्टेज का होगा, साथ ही इसका प्राइस कितना पड़ेगा और इस Amplifier को लेने में आपका फायदा है या फिर नुकसान है, इसके भी बारे में आपको बताऊंगा। और साथ ही इस Amplifier को आप लोग किस मकसद के लिए ले सकते हैं, मतलब डीजे के लिए बेस्ट होगा या फिर लाइव के लिए बेस्ट होगा, इसके भी बारे में आपको फुल्ली जानकारी देने वाला हूँ। मतलब ए टू जेड आपको इस Amplifier के बारे में आपको पता चलेगा। तो प्लीज़ वीडियो लास्ट तक जो देखेगा, आपका कोई भी सवाल है कमेंट कीजिए, मैं उसके हिसाब से जरूर वीडियो बनाऊंगा। मैं हमेशा वीडियो भी बनाता हूं। तो चलिए इस वीडियो तो शुरू करते हैं। तो जैसा आप सबको Amplifier दोनों मिल जाता है, Amplifier बहुत ही powerful और हैवी वेट वाला है, जो कि आप लोग देख सकते हैं। Amplifier की लुक डिजाइन आप लोग देख सकते हैं काफी बढ़िया है और इसका मॉडल में आपको साफ साफ देखने मिल जाता है ऊपर में एस पी ए पच्चीस हजार और इसका आहूजा का ब्रांड जो कि लोगो आपको देखने को मिल जाता है। और इसमें आपको नीचे आपको लिखा देखने को मिलेगा जो कि पी ए पावर Amplifier और साथ ही इसमें आपको तीन वॉल्यूम देखने को मिल जाता है, जो कि एक बड़ा सा मास्टर वॉल्यूम, साथ ही बेस ट्रेबल और नीचे इसमें आपको सेलेक्ट स्विच देखने को मिल जाता है, जिसके तरफ आप लोग करेंगे उसी मोड में चलेगा। मतलब स्पीकर चलाना चाहते हैं तो आप टॉप बॉक्स यूज कर सकते हैं और Horn चलाना चाहेंगे तो उस मोड में सेलेक्ट करके Horn चला सकते हैं। यही इसका फंक्शन है और यही इसका काम है। और इधर आपका कुछ एलईडी इंडिकेटर देखने को मिल जाता है, साथ ही इसमें आपको ऑन ऑफ बटन, साथ ही रीसेट बटन और इसमें आपको कुछ एलईडी देखने को मिल जाता है, जो कि ओवरलोड पावर, ये सब आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा कुछ आगे साइड में। चलिए अब बात करूंगा इस Amplifier के आउटपुट क्या है, मतलब आरएमएस पावर मैक्सिमम पावर कितना दिया है, चलिए इसके भी बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले बात करूंगा इस Amplifier की आरएमएस पावर। तो आरएमएस पावर आप लोग जैसे जानते होंगे Amplifier आपका एक पच्चीस वोल्टेज का Amplifier होता है और मैक्सिमम पावर की बात करूंगा इस Amplifier का तो तीन हज़ार वोल्टेज की इसका मैक्सिमम पावर दिया है, जो कि काफी बढ़िया है। और इसमें आप लोग तीन हज़ार वोल्टेज का load डाल सकते हैं, जो कि Amplifier खुद कहता है, तो आप लोग इतना load देकर चला सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगा। चलिए आगे बात करूंगा इस Amplifier की फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स क्या है। तो देखिए इसमें आपको पचास हर्ट्ज से लेकर पंद्रह हज़ार तक देखने मिल जाएगा। इसका फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स काफी बढ़िया है। और मेन चीज इसका बात करूंगा स्पीकर आउटपुट क्या आपको देखने मिलेगा। तो देखिए इसमें आपको बैक साइड में देखने मिलेगा जो कि टू ओम फोर ओम और साथ ही लाइन बॉल का भी ऑप्शन देखने मिलेगा जो कि सत्तर हंड्रेड, इस तरह आपको ऑप्शन देखने मिलेगा जो कि बैक साइड में, जो कि इस Amplifier का स्पीकर आउटपुट है। और साथ ही इसका बात करूंगा पावर सप्लाई के बारे में एसी और डीसी में। तो देखिए इस Amplifier में एसी का रिकमेंड किया है जो कि दो सौ बीस से लेकर दो सौ चालीस वोल्ट, जो कि आहूजा का मोस्ट Amplifier है, सभी इतने वोल्ट देकर चलाने के रिकमेंड करता है। तो आप लोग इतना वोल्ट देकर चला सकते हैं, इस Amplifier में कोई दिक्कत नहीं आएगा। अब बात करेंगे इस Amplifier में आप लोग डीसी में कैसे चला सकते हैं। तो मैं आप सबको बताना चाहूंगा, देखिए इस Amplifier में कोई भी डीसी का ऑप्शन नहीं दिया है, क्योंकि ये Heavy powerfull Amplifier है, तो इसमें आपको ज़्यादा बैटरी लगेगा, इसीलिए डीसी का ऑप्शन ही हटा दिया है।
चलिए आगे बात करूंगा इस एम्पलीफायर का वेट कितना होगा। तो वेट इसमें आपको अड़तीस पॉइंट पचास किलो वेट देने मिल जाएगा और आप लोग समझ सकते हैं कितना हैवी इसका वेट है। चलिए मैं आप सबको सारा डिटेल आपको बता दिया हूँ जो कि नॉर्मल स्पेशन था। अब बात करूंगा इस एम्पलीफायर में आप लोग load and bass and top किस तरह चला सकते हैं, कितना वोल्टेज के चला सकते हैं। चलिए इसके भी बारे में आपको एक एक करके बताता हूँ। तो सबसे पहले बात करूंगा एक बेस चलाने का। तो देखिए इस एम्पलीफायर में एट ओम का ऑप्शन नहीं दिया है तो आप लोग एक बेस नहीं चला सकते हैं, लेकिन इसमें आप लोग दो बेस आराम से चला सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं हैगा। तो दो बेस आप लोग चलाना चाहते हो आप लोग चला सकते हैं, जैसे कि बारह प्लस बारह सौ या फिर एक हज़ार प्लस एक हज़ार, इस तरह आप लोग दो बेस इस एम्पलीफायर में चला सकते हैं, जो कि फोर ओम में कनेक्शन करके आप लोग यूज कर सकते हैं। काफ़ी बढ़िया से चल जाएगा और ये अच्छा क्वालिटी साउंड भी प्रोवाइड करके देगा। और अगर बात करूँ इससे भी ज़्यादा वोल्टेज का बेस चलाने का, तो देखिए इसमें आप लोग पंद्रह सौ पंद्रह सौ वोल्टेज का भी दो बेस चलाएंगे तो ये एम्पलीफायर काफ़ी बढ़िया से चला लेगा। लेकिन इसमें आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम आ सकता है, जैसे कि वाइब्रेशन और पंच इसमें थोड़ा सा कम लग सकता है, क्योंकि जिस तरह आपको बेस इसमें लगाएंगे इसमें आपको बाइस्कल भी ज़्यादा लगेगा और उस हिसाब से इस एम्पलीफायर उतना अच्छा खासा आपको वाइब्रेशन पंच नहीं दे पाएगा। इसलिए आपको मैं कहूँगा आप लोग कम से कम बेस लगाइए एक हज़ार से बारह सौ का दो बेस, ये काफ़ी बढ़िया से चला लेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगा। चलिए आगे बात करूंगा टॉप आप लोग कितना वोल्टेज का चला सकते हो और कितना पिच चला सकते हैं और कितना वोल्टेज का स्पीकर डालकर चला सकते हैं। चले इसके बारे में आपको बता देता हूँ।
देखिए
टॉप की बात करूँ, इसमें आप लोग आहूजा का एस पी एक्स पंद्रह सौ दस जो कि मॉडल है, जो कि न्यू वाला मॉडल, तो आप लोग वो वाला दो पीस लगा सकते हैं, ये एम्पलीफायर आराम से चला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगा। अब बात करूँ आप लोग मैक्सिमम लोड कितना दे सकते हैं, तो देखिए एम्पलीफायर खुद कहता है कि इसमें आप लोग तीन हज़ार वोल्टेज का लोड डाल सकते हैं मैक्सिमम, ये आराम से झेल लेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगा। तो अगर हम लोग के हिसाब से देखा जाए बेस चलाने का, तो देखिए बेस इसमें आप लोग साढ़े छः सौ का भी चार बेस बिंदा से चलाइए, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगा। अगर आप लोग चाहते हैं कि आठ सौ का बेस चार, तो वो भी आप लोग चला सकते हैं, पर काफ़ी पावरफुल है तो ये भी आराम से चला सकते हैं। लेकिन बेस के मायने में इसमें आपको थोड़ा सा वाइब्रेशन पंच आपको कम लगेगा, अधिकतर जितना भी लोड ज़्यादा डालेंगे उस हिसाब से। अगर बात करूँ हज़ार का भी चार बेस चला सकता है फिर नहीं चला सकता है ये एम्पलीफायर, तो मेरे हिसाब से बताऊं तो देखिए ये एम्पलीफायर चला लेगा। जी हाँ, चार हज़ार का भी लोड डालेंगे तो ये एम्पलीफायर चला लेगा, लेकिन बेस जिस तरह आपको मिलना चाहिए वो आपको नहीं मिलेगा। हालांकि लोड ले लेगा एम्पलीफायर, ऐसा नहीं कहूँगा कि आहूजा लोड नहीं लेता है, आहूजा बहुत ही ज़बरदस्त लोड लेता है, तो ये भी आराम से लोड ले लेगा, लेकिन साउंड क्वालिटी उतना आपको बेटर नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आप लोग सही से चलाना चाहेंगे तो छः सौ पचास वोल्टेज का चार बजे चलाइए, अच्छा साउंड क्वालिटी मिलेगा। चलिए आगे बात करूंगा टॉप आप लोग अधिकतम कितना डाल सकते हैं। जैसे मैं आपको मिनिमम बता दिया हूँ जो कि आहूजा का एस पी एक्स पंद्रह सौ दस वाला दो टॉप चला सकते हैं, ये काफ़ी बढ़िया से चला लेगा। लेकिन इससे भी ज़्यादा वोल्टेज की बात करूँ तो आप लोग आठ सौ वोल्टेज का चार स्पीकर मतलब टू ओम में आराम से चला सकते हैं, जो कि बत्तीस वोल्टेज आपका बनेगा टू ओम में, तो यहाँ पर काफ़ी बढ़िया से चला लेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगा। तो इस प्रकार से आप लोग अधिकतम लोड डाल सकते हैं। अगर बात करूं इससे भी ज़्यादा लोड का, तो देखिए यहाँ पर काफ़ी हैवी लोड झेल लेता है और झेलता भी है, काफ़ी बढ़िया है। लेकिन मैं रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप लोग मैक्सिमम load के हिसाब से ज़्यादा जाए, इतना नहीं। आप लोग करीब तीन हज़ार से ले पैंतीस सौ जाइए, ये काफ़ी बढ़िया होगा, ये आराम से झेल लेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगा। लेकिन कुछ भाई ऐसा है कि इसमें पाँच हज़ार वाट से लेकर छः हज़ार वाट तक भी load दे देते हैं इस Amplifier में, वो भी काफ़ी बढ़िया से ये चला लेता है। लेकिन मैं आपको कहूँगा आप लोग उतना तक load मत दीजिए, आप लोग मैक्सिमम तीन हज़ार से ले पैंतीस सौ तक ही दीजिए, काफ़ी बढ़िया होगा, ये Amplifier आपका अच्छा रहेगा और अच्छा है चलेगा भी। चले आगे बात करूंगा इस Amplifier में अब मैक्सिमम कितना Horn चला सकते हैं, क्योंकि ये हैवी Amplifier है तो इसमें आप लोग बहुत सारा Horn चला सकते हैं, तो कितना चला सकते हैं चले वो भी आप सबको बता देता हूँ। अगर बात करूँ एल एम टी नोट का, तो इसमें आप लोग एल एम टी नोट ही चला सकते हैं, ओम वाला नहीं चला सकते क्योंकि ओम मैचिंग नहीं होगा, तो इसमें आप लोग एल एम टी नोट ही अच्छा खासा चला सकते हैं। कितना अगर आप लोग पचास वोल्टेज का चलाना चाहते हैं तो कम से कम आप लोग पचपन से ले साठ पीस एल एम टी नोट आराम से चला सकते हैं, हैंडल बोर्ड में कनेक्शन करके आराम से चला लेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगा। अगर बात करूँ चालीस वोल्टेज का, तो चालीस वोल्टेज का कम से कम आप लोग लगा सकते हैं सत्तर से लेकर पचहत्तर पीस या फिर अस्सी पीस भी लगाना चाहेंगे तो वो भी चल सकता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा ये Horn चला लेगा, तो आप लोग इतना ज़्यादा Horn लगा सकते हैं। अगर आपका इस तरह मौका मिले तो आप लोग इसे यूज कर सकते हैं। चले अब बात करूंगा इस Amplifier को आप लोग लेना चाहिए फिर नहीं चाहिए, ये भी एक पॉइंट बनता है। तो मैं आप सबको बताना चाहूँगा इस Amplifier की प्राइस काफ़ी ज़्यादा है। इस Amplifier के हिसाब से दूसरा Amplifier लेने जाएंगे तो आपका एक अच्छा खासा powerfull Amplifier हो जाएगा, डुअल चैनल Amplifier, तो आप उस तरह Amplifier को ले सकते हैं। लेकिन मेरे हिसाब से इस Amplifier का देखा जाए मतलब पर्पज़ के हिसाब से अगर आप लोग किस पर्पज़ के लेना चाहेंगे तो देखिए ये Amplifier ज़्यादातर रिकमेंड करता है आहूजा, जो कि लाइव एंड डीजे दोनों के लिए। लेकिन मेरे हिसाब से देखा जाए तो ये बेस्ट होगा लाइव के लिए, क्योंकि लाइव के लिए Bestamplifierreview है और आप लोग इसे लाइव के लेंगे तभी आपका पैसा मतलब वसूल होगा, नहीं तो आप डीजे के लेंगे तो मेरे हिसाब से उतना मतलब बेस्ट नहीं है। लेकिन लाइव के लिए मैं बेस्ट कहूँगा, क्योंकि इस Amplifier में आप लोग दो तीन तीन दिन लगातार चलाइए, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगा, मतलब चौबीस घंटा भी आराम से चलाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगा, ये आराम से चला लेगा, इस तरह इसका कैपेसिटी है। तो आप इस Amplifier को इस पर्पज़ के लिए ले सकते हैं, लाइव के लिए काफ़ी बढ़िया होगा। अगर आप डीजे के ले सकते हो डीजे के लिए बेस्ट, लेकिन उस हिसाब से देखा जाए प्राइस के मामले में तो प्राइस के मामले में मतलब डीजे के लिए इस Amplifier को मत लीजिए, आप लोग लाइव के लिए लीजिए, बेस्ट होगा। अगर बात करूँ प्राइस ही, तो प्राइस देखिए इस Amplifier का साठ हज़ार से बासठ फिर पैंसठ हज़ार तक भी मिल सकता है मेरे हिसाब से किसी एरिया में। तो इस रेंज के हिसाब से मैं बात करूँ तो आप लोग ओदर Amplifier को भी ट्राई कर सकते हैं, जैसे कि आप लोग एन एक्स ऑडियो का एम टी सोलह जीरो एक इस Amplifier को ले सकते हैं, काफ़ी बढ़िया होगा बेच चलाने के लिए। और अगर आप लोग बेच चलाने के लिए इस Amplifier को लेना चाहते तो ले सकते हैं, लेकिन अधिकतर मैं कहूँगा लाइव के लिए लीजिए, काफ़ी बढ़िया होगा, नहीं तो आप इसे मत लीजिए, आप दूसरा Amplifier को भी ट्राई कर सकते हैं। तो बस वीडियो यहीं तक, और वीडियो आप सबको कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा, और आप लोग इसी तरह वीडियो चाहते हैं तो वो भी आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, मैं उसके हिसाब से जरूर वीडियो लाऊंगा और मैं जल्दी लाने की कोशिश करूंगा। तो बस आज की वीडियो यहीं तक।